नमस्कार, मैं भाग्यश्री। BCN news के बिजनेस समाचार में आप सभी का स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले आइए डालते एक नजर आज की सुर्खियों पर।
तीन एनपीए खातों को बेचेगा एसबीआई, nagpur की भी एक कंपनी शामिल, 235 करोड़ का है बकाया। अपडेट नहीं हो पा रहे आधार कार्ड, लोगों को हो रही परेशानी।
corona के इस संकट भरे माहौल में आम लोग अब घर पर बैठकर ऑनलाइन ट्रांजैक्शन कर रहे हैं, लेकिन 23 मई को ये सर्विस कुछ समय के लिए बंद रहेगी।
आपको बता दें कि national electronic fund transfer system NEFT पूरे देश में चलाया जाने वाला पेमेंट सिस्टम है, जिसमें किसी बैंक के अकाउंट से दूसरे अकाउंट में पैसा ट्रांसफर किया जाता है। एनईएफटी ऑनलाइन बैंकिंग का हिस्सा है, जिसमें मिनटों में पैसा ट्रांसफर होता है। इस इलेक्ट्रॉनिक विधि से किसी बैंक ब्रांच से किसी दूसरे व्यक्ति को पैसा ट्रांसफर किया जाता है। इसके लिए बैंक ब्रांच जाने की जरूरत नहीं है। हालांकि एनईएफटी इनबिल्ट बैंक में ही यह सुविधा मिलती है। फंड ट्रांसफर करने की अधिकतम या न्यूनतम सीमा नहीं है। आरबीआई ने अपने ट्विटर हैंडल के जरिए ट्वीट करके बताया है कि 22 मई को बैंकों में कामकाज खत्म होने के बाद टेक्निकल अपग्रेडेशन के चलते एनईएफटी 23 मई को रात 12 बजे से लेकर सुबह 2 बजे तक काम नहीं करेगा, लेकिन आरटीजीएस सर्विस पूरी तरह से काम करती रहेगी। Bureau report, BCN news.
भारतीय स्टेट बैंक अगले महीने फंसे कर्ज वाले 3 खाता को संपत्ति पुनर्गठन कंपनियों अथवा अन्य वित्तीय संस्थानों को बेचेगा। इन खातों में 235 करोड़ रुपए का बकाया है।
एसबीआई ने कहा है कि नियामकीय दिशा निर्देशों के अनुरूप बैंक की वित्तीय संपत्तियों की बिक्री की नीति के तहत बैंक ने heavy metal and tubes limited nagpur की Khare and Tarkunde infrastructure private limited और एलिस इंटरनेशनल लिमिटेड को 235.32 करोड़ रुपए की वसूली के वास्ते बिक्री के लिए पेश किया है। हेवी मेटल पर बैंक का एक सौ सोलह दशमलव इक्यानवे करोड़ रुपए का बकाया है। खरे एंड तारकुंडे पर निन्यानवे दशमलव चौरासी करोड़ रुपए और एलिस इंटरनेशनल पर अठारह दशमलव सत्तावन करोड़ रुपए का बकाया है। बैंक ने फंसे कर्ज वाले इन खातों एनपीए खातों की बिक्री के लिए क्रमशः सत्ताईस दशमलव पचास करोड़ रुपए, पंद्रह करोड़ रुपए और आठ लाख करोड़ रुपए का आरक्षित मूल्य रखा है। बैंक के बिक्री नोटिस के मुताबिक हेवी मेटल एंड ट्यूब्स और खरे एंड तारकुंडे के एनपीए की बिक्री के लिए ई नीलामी 7 जून को होगी, जबकि एलिस इंटरनेशनल के लिए 8 जून को आयोजित की जाएगी। एसबीआई ने कहा है कि इच्छुक संपत्ति पुनर्गठन कंपनियां, बैंक, एनबीएफसी, वित्त संस्थान रुचि पत्र सौंपने और बैंक के साथ गैर खुलासा समझौता करने के फौरन बाद इन संपत्तियों को लेकर जांच पड़ताल कर सकती है। अहमदाबाद स्थित heavy metal and tube stainless steel की ट्यूब और पाइप बनाती है, जबकि खरे एंड तारकुंडे जमीन जायदाद का कारोबार करती है। वहीं कोलकाता की कंपनी एलिस इंटरनेशनल कपड़ा बनाती है।
Bureau report, BCN news.
Lockdown के कारण आधार केंद्र बंद है। इसके चलते हर रोज होने वाले हजारों आधार अपडेशन पर असर पड़ा है। न तो कार्ड अपडेट हो पा रहे हैं और न ही नए बन पा रहे हैं। इस कारण लोग कार्ड में पूर्व में हुई छोटी-छोटी खामियों को दुरुस्त नहीं कर पा रहे हैं।
केंद्र बंद होने के कारण लोगों को आधार से जुड़ी कई परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। नाम, पता या उम्र से संबंधित अपडेट नहीं हो पा रहे। बैंकों से लेकर हर कार्य में आधार कार्ड अनिवार्य है, इसलिए कार्ड अपडेट न होने या फिर नया कार्ड नहीं बन पाने के कारण लोगों को परेशानी हो रही है। अगले सत्र के लिए अभी स्कूलों की एडमिशन प्रक्रिया भी शुरू है। एडमिशन के लिए आधार होना अनिवार्य है, लेकिन अभिभावकों के सामने परेशानी ये है कि उनके बच्चे का या तो कार्ड बना नहीं या फिर कोई गलती है। पेरेंट्स बताते हैं कि अगले माह से स्कूल खुलेंगे या तो ऑनलाइन क्लासेस शुरू होंगी, इसके लिए उन्हें बेटे का एडमिशन कराना है, पर उसके आधार कार्ड में नाम की स्पेलिंग गलत है, उसे सुधरवाना है, इसलिए कार्ड को अपडेट कराना है, लेकिन केंद्र बंद होने से लोग अपडेट नहीं कर पा रहे हैं। इससे भविष्य में परेशानी होगी। Bureau report, BCN news.
विदेशी पोर्टफोलियो निवेशकों यानी एफपीआई ने भारतीय बाजार से मई में अब तक छह हजार चार सौ बावन करोड़ रुपए निकाले हैं। कोविड 19 महामारी की दूसरी लहर के कारण निवेशक धारणा प्रभावित होने के बीच बाजार से निवेश राशि निकाली गई।
डिपॉजिटरी आंकड़े के अनुसार विदेशी निवेशकों ने 1 मई से 14 मई के बीच शेयर बाजारों से 6,427 करोड़ रुपए और 25 करोड़ रुपए बॉन्ड बाजार से निकाले। इस दौरान शुद्ध रूप से छह हजार चार सौ बावन करोड़ रुपए बाजार से निकाले गए। फाइनेंस सर्विसेज के मुख्य निवेश अधिकारी ने कहा कि एफपीआई निकासी का कारण कोविड महामारी की दूसरी लहर, इसकी रोकथाम के लिए विभिन्न राज्यों में लगाए गए लॉकडाउन तथा इसके कारण जीडीपी वृद्धि और कंपनियों के आय और लाभ पर पड़ने वाले प्रभाव को लेकर चिंता है। इससे पिछले महीने में शेयर बाजार और बॉन्ड बाजार से शुद्ध रूप से कुल 9,435 करोड़ रुपए की निकासी गई थी। Bureau report, BCN news.
देश में बिजली खपत मई के पहले पखवाड़े में पिछले साल की इस अवधि के मुकाबले करीब 19% बढ़कर इक्यावन दशमलव सड़सठ अरब यूनिट रही। यह बिजली की औद्योगिक और वाणिज्यिक मांग में पुनरुद्धार को बताता है। विद्युत मंत्रालय के आंकड़े के अनुसार मई 2020 के पहले पखवाड़े में बिजली खपत तिरालीस दशमलव पचपन अरब यूनिट रही थी। पिछले साल मई में पूरे माह के दौरान बिजली खपत एक सौ दो दशमलव शून्य आठ अरब यूनिट थी। इस साल मई के पहले पखवाड़े यानी 1 मई से 14 मई बिजली की अधिकतम मांग या अधिकतम आपूर्ति 6 मई 2021 एक लाख अड़सठ हजार सात सौ अस्सी मेगावाट रही। खबरें समाप्त करने से पहले आइए डालते एक नजर आज की सुर्खियों पर।
तीन एनपीए खातों को बेचेगा एसबीआई, nagpur की भी एक कंपनी शामिल, 235 करोड़ का है बकाया। अपडेट नहीं हो पा रहे आधार कार्ड, लोगों को हो रही परेशानी।
बिजनेस समाचार में फिलहाल इतना ही। ऐसी अन्य खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए INBCN NEWS। नमस्कार।